Hello everyone, this is Pramod and you are watching Flow Plan Hub channel. Welcome to the tutorial number 12 on how to create a two-story house using Revit Architecture. So previous classes में हमने यहाँ पर complete अपना 3D model, यानि के ground floor, first floor, terrace plan, आपका साथ ही में interior के furniture, dimensions और यहाँ पर complete exterior designing, material कैसे create करना है, material को कैसे apply करना है, वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर सीख ली है. So, आज की class में हम यहाँ पर यह देखेंगे, किस तरह से आप अपने house में exterior lights किस तरह से यहाँ पर create कर सकते हो. So, चलिए दोस्तों, आज के tutorial वीडियो को हम start करते हैं. So, सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमने previous classes में अपना house create किया है, वो कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है. अब यहाँ पर सबसे पहले हम अपने lights को create करेंगे. So, lights यहाँ पर हमें अगर समझनी की जुरूरत है, कि lights यहाँ पर generally दो type की हैं यहाँ पर जो आप लगा सकते हो. एक आप जो ceiling पर directly आप उसको apply करोगे, एक lights जो आप किसी भी surface पर apply कर सकते हो. So, अगर ceiling lights आपको लगानी है, तो उसके लिए आप यहाँ पर ceilings का होना बहुत ही ज़रूरी है. So, हमने आप देख सकते हो कि ground floor के लिए हमने यहाँ पर अपनी ceiling create कर लेते हैं. So, इस ceiling में यहाँ पर कोई भी ceiling light यहाँ पर हम create कर सकते हैं. But, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यह हमारे पास floor है. So, इस floor की category में यहाँ पर हम अपनी ceiling lights को नहीं लगा सकते हैं. इसमें जो भी आपके face के according आपके light होगी, वही हम यहाँ पर लगा पाएंगे. वहाँ से आप इसको download कर सकते हो, okay. So, first of all, ceiling lights को हम यहाँ पर create करते हैं. So, for that, you have to go to ground floor. आपको यहाँ पर देख सकते हैं, यह ceiling आपके पास यहाँ पर created है, जो अपने previous classes ने यहाँ पर create किया था, right. So, go to component, then go to place a component, then go to load family. Then, यहाँ से आपको lighting option मिलेगा. and go to architectural, then internal lights, और यहाँ पर आपको multiple ceiling, linear box, ceiling, light flat round, down light, then यहाँ पर download rectangular, तो जिस type की भी आपको चाहिए, आप यहाँ से select कर सकते हो. So, let's say m down light, यहाँ सेलेक कर लेते हैं, simply उसको यह can shape में है, so this is flat round, इसको हम सेलेक करते हैं, और यहाँ पर open. Open करने के बाद, यह lights जहाँ जहाँ आपको create करनी है, apply करनी है, वहाँ simply आप click कर दोगे, और आपके light यहाँ पर apply हो जाएगी, something like this. अब आप चाहो तो यहाँ पर, अभी देख सकते हो, select element by, अगर मैं click करूँगा, तो आपका face select हो जाएगा, तो मैं चाहता हूँ कि face मेरा ना select हो, so आप यहाँ पर देख सकते हो, select element by face से इसको आप off कर दीजएगा, so आप अपने blue window से अपने lights को असानी select कर पाऊगे, drag करके इस तरीके से, then copy, और इसको मैं something like, यहाँ पर मैं copy कर देता हूँ, and something like, यहाँ पर मैं इसको copy कर देता हूँ, फिर इस वाले को मैं थोड़ा से नीचे drag, then again copy, और इसको मैं something like this, और side में थोड़ा से मैं इसको shift करा लेता हूँ, और इस complete को मैं select करके, मतलब यह जो lights लगाई है, इनको select करके मैं थोड़ा सा आगे के तरफ shift करा लेता हूँ, and the help of arrow की, और यहाँ से मैं इसको copy करा लगता हूँ, something like this, okay, so यह lights हमने यहाँ पर apply करनी, something इस तरीके से, इसको मैं side में थोड़ा सा shift करा लेता हू और इन दोनों को भी मैं shift करा लेता हूँ, something like this, so यह lights हमने यहाँ पर अपने ceiling में create कर दे, right, then यहाँ पर मैं 3D दिखूंगा, so आप देख सकते हो, यहाँ पर यह ceiling इस तरह से lights आपकी यहाँ पर apply हो गए, तिक, फिर इसके बाद next, यहाँ पर इस वाले floor पर मुझे यहाँ यहाँ पर अपने lights create करने हैं, तो कैसे create करेंगे, so for that, इसके लिए हम यहाँ पर थोड़ा ऐसा ध्याम देना रहेगा, कैसे, अपने floor को select करिए, then जो आपकी walls है, अब देखो, wall यहाँ पर by face नहीं select हो रहा है, क्योंकि by face हमारा off है, तो इसको हम on कर लेंगे, और select element by face के पर यहाँ पर अपने walls को इस तरह से select कर लेंगे, select करने के बाद अपनी beams को भी select कर लो, और यहाँ से isolate पर जाने क बाद isolate element, ठीक है, so bottom से आप देखोगे, so आप यहाँ पर समझ सकते हो, कि हमें lights कहाँ का आपने apply करने है, ठीक है, so go to component again, then place a component, load family, then go to India, then यहाँ से आप अपने lightings, then यहाँ पर architectural, internal lights, और यहाँ पर आपको emphasis lamp, then यहाँ पर आपको round वाली इसको आप select कर लेंगे, simply open, और यहाँ पर down light, okay, और इस तरह से आपने down lights को यहाँ पर create कर लेंगे, right, और इसको select करके copy, जा फिर हम array करा सकते हैं, इसे copy कर लो आप, so something like 5-5 feet distance, कुछ इस तरह से, यह lights को आपको create कर लेंगे, and the last, टीक है, इस complete को select करके, हलका साथ सको shift करा दो, something like this, then again go to component, place a component, एक बार लाइट आप में लोड करा यह, तो बार बार लोड कराने की जुरत नहीं है, और कुछ इस तरह से भी हम lights यहाँ पर place कर दाएगे, and one one light on this, and done, right, so lights हमें इस तरह से create कर लिए, बस इतना ही रख रहेंगे, क्योंकि एक्सेयर, एक्सेयर कर रहे हैं, interior का मैं यहाँ पर lights नहीं लगा रहा हूँ, reset temporary and hide isolate, then again मुझे इस में lights लगानी है, so इसको select करके, इन दोनों walls को select करूँगा, then यहाँ से again, sorry, not this, floor को select करिए, दोनों walls को select करिए, then isolate, यहाँ से temporary hide isolate, and isolate element, then यहाँ से bottom again, then again architecture component, place a component, और एक्किक करके यहाँ पर आप अपने lights को create कर लो, कुछ इस तरह से, यहाँ मैं यहाँ पर zigzag direction में place करता हूँ, let's say, कि one light this side, one light this side, one light this side, this, and this, same way इस तरफ, इस तरफ यहाँ पर और, फिर front part, I think this is your front part, और यहाँ पर हम एक्के करके, अपने lights को create करेंगे, select this, then यहाँ पर, और एक light हम यहाँ पर और लगा लगता है, ठीक है, यह lights लगे हैं आपके, then again, यहाँ से reset temporary and hide isolate, so इस तरह से यहाँ पर अपने lights को create कर सकते हैं, साथी में यहाँ पर, wall light हमें लगानी है, so वो भी हम लगा सकते हैं, so go to component, then यहाँ से place a component, then load family, अभी यह light type, मैंने यहाँ पर अलग से save करके रखते, so go to usb drive and जहाँ मैंने save की, वाहाँ से मैं इसको load करा लोगा, okay, so external wall, और first light हम यहाँ पर लगा लगा लगा, then let's say, then second light, let's say recreate, यहाँ जरुवत वैसे है नहीं, यहाँ पर अगर आप लगाना चाहो तो एक लगा सकते हो, right, but यहाँ रहें दीजिए, फिर जरुवत में छोड़ें, बाद में गर जूरत रहेगे तो हम अप्लाय कर लेंगे, right, same, this side यहाँ पर भी आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, place a component, on this face, done, बस एक ही बहुत है यहाँ पर, okay, फिर से बाद यहाँ पर यहाँ पर यह हो गया, then यहाँ पर यह जो में जाल किया था, यह, फिर से हमें यहाँ पर क्रेट करना है, क्योंकि इस empty, कोई भी गड़ सकता है यहाँ से, so हम क्या करेंगे, then again go to, यह थोड़ा select part है, जल्दी से बना लेते हैं, component, rectangular box क्यार कर लेता हूँ, इसको मैं shift कर लेता हूँ side में, then copy, और इसको 6-6 inches पर मैं copy करा लेता हूँ, something like this, so sketches यहाँ पर दोखो, बस आपको थोड़ा से यह समझ ना रहेगा, कि आपको किस face पर क्या चीज़ बनानी हो, कैसे बनानी, बस यह तीस सोड़ा से यहाँ पर ध्यान दना रहेगा, बस that set, इसको मैं close कर देता हूँ, फिर इसके बाद, इसका material यहाँ पर iron ductile set कर देता हूँ, तो iron, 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 iron ductile, okay, and finish model, चिक, यह हो गया हमारे pass, इस तरह से हमने यहाँ पर अपने lights भी create कर लिए हैं, और फिर यहाँ पर हम अपने boundary wall में अपना text लिख देंगे, तो go to front view, तो यहाँ पर architecture, set pane, pick up plane, okay, और यह plane को set कर लिया, तो यहाँ से model text, so this is a 31 by 50 house design, okay, okay, और यह हमने text यहाँ पर लगा दिया, बट यह rotate कर आ लिज़े इसको, और बहुत ही बड़ा है, तो छोटा भी कर लेंगे इसको, ठीक है, so इसको सबसे पहले तो align to center, then go to edit type, then यहाँ से जो font है, let's say this is 4 inches, bold कर दीज़े और okay, so यह text आ गया, so अभी भी बहुत बड़ा है, house design को मैं यहाँ सा टागता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर जो मेरा यह project code होगा, that is sc04, okay, इसको select करके मैं side में दरहलगा सा shift करा लेता हूँ, shift कराने के बाद का इसका color change करना, तो color भी change कर सकते हूँ, यहाँ से material, and let's change it to white, and okay, done, ठीक है, फिर इसकी बाद मैं कहूँ, यहाँ पर मैं light create करना चाहरे हैं, बसे होई दिख करना है, यहाँ दिख करना है, ठीक है, यह होगी है हमारे पास, नेक्स टूटोरियल वीडियो में, नेक्स वीडियो में मैं यहाँ आप आपको बताना जाओंगा, कि किस तरीके से यहाँ पर हम अपने endscape में, अपने model को render कर सकते हैं, तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स वीडियो में, अप्ता कि लिए टाठा, बाइ-बाइ, टेक क्यार विवन.